हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. सबसे पहले देखेंगे रिवीजन क्वेश्चन। तो new consulate general is open at, नया कॉन्सुलेट जनरल यानी कि भारत का पहला दूतावास खोला गया है मालदीव्स में, तो याद रखिएगा। तो इसका आंसर है सी। चलिए देखते हैं आज का Current Affairs, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Tsang In Hung become the first women climber of Mount Everest, she belongs to which country? तो त्सांग इन हंग जो है सबसे पहली वीमेन क्लाइंबर है माउंट एवरेस्ट की और ये बिलोंग करती है चाइना के हांगकांग की। तो याद रखिएगा, चाइना के हांगकांग की ये माउंट एवरेस्ट क्लाइंबर है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया है 25 आवर्स एंड 50 मिनट में। ये फास्टेस्ट क्लाइंबर है और इन्होंने किससे पीछा, पीछे किया है तो वो है पोन्जू जुम्मा लामा इन 2017, उनको इन्होंने हराया है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। व्हाट्सअप और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में चल रही है बहस और उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, तो थोड़ा ध्यान से देखें। Recently WhatsApp has filed lawsuit against government of India against clause of traceability of IT rules in clause of traceability के अंदर जो कि नया IT rule आया है, व्हाट्सएप ने कंप्लेन किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के खिलाफ, एक लॉ सूट किया है। कहाँ? तो ये सूट किया गया है दिल्ली हाई कोर्ट में। याद रखिएगा कहाँ? दिल्ली हाई कोर्ट में। देखिए व्हाट्सएप और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में क्या चल रहा है। जैसा कि आपको भी पता है कि राइट टू प्राइवेसी एक फंडामेंटल राइट बन चुका है और उसी के आधार पे व्हाट्सएप ने ये कंप्लेन किया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसे फोर्स कर रही है इस राइट के अगेंस्ट जाने के लिए। कैसे? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसे बोल रही है कि जो भी मैसेज अगर फेक न्यूज़ या गलत मैसेज आ रहा है आपको बताना है उसका ओरिजिनेटर यानी कौन उसे ओरिजिन कर रहा है। तो व्हाट्सएप ने कहा कि अगर मैं ऐसा करूँगा तो मुझे हर यूज़र का इन टू इन इंक्रिप्शन को तोड़ना होगा, यानी कि जो सिक्योरिटी हमें देता है व्हाट्सएप कि आपके मैसेज को कोई और नहीं पढ़ सकता, इवन व्हाट्सएप भी नहीं पढ़ता है, वो सिक्योरिटी कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाएगी। अब सवाल उठता है कि क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ये स्टेप सही है? तो देखिए अगर पर्सनली पूछा जाए तो मुझे ऐसा लगता है कि व्हाट्सएप को थोड़ा तो कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि उसके थ्रू बहुत सारे फेक न्यूज़ भी आते हैं। जैसा कि आपने भी देखा होगा कि व्हाट्सएप पे कितने गलत मैसेज भी फॉरवर्ड होते हैं। तो ऐसे में ओरिजिनेटर को जानना तो सही है, लेकिन ये भी सही है कि राइट टू प्राइवेसी का तो हनन होगा, क्योंकि इस प्रोसेस में क्या होगा कि इन टू इन इंक्रिप्शन जिसके तहत सिक्योरिटी मिलती है और हमारी जो प्राइवेसी मेंटेन होती है वो नहीं हो पाएगी। तो ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें मेंस से भी क्वेश्चन आने की संभावना है।
चलिए देखते हैं question number three, who is India's air chief? तो इंडिया के एयर चीफ कौन है? तो देखिए इंडिया के एयर चीफ है राकेश कुमार सिंह भदौरिया, याद रखिएगा ये है हमारे एयर चीफ। और अगर हम करमबीर सिंह की बात करें तो वो है नेवी के चीफ। और मनोज कुमार, मनोज मुकुंद नरवाने कौन है? तो मनोज मुकुंद नरवाने हमारे आर्मी चीफ हैं। तो याद रखिएगा ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए रॉ और आईबी चीफ को के जो टाइम पीरियड है अभी ख़त्म होने वाला था, लेकिन उसको एक साल एक्सटेंड कर दिया है। तो याद रखिएगा समंत कुमार गोयल जो है वो रॉ के चीफ है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिया का you know security agency है। और साथ में आईबी के चीफ हैं अरविंद कुमार, जिनका एक्सटेंड कर दिया गया है एक साल के लिए। तो ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, याद रखिएगा, Samant Kumar Goyal and Arvind Kumar. Question number four पे आते हैं। Who has received the Annie Award 2020 for renewable energy research? अभी हाल में एनी अवार्ड दिया गया है एक बहुत ही रिनाउंड पर्सनालिटी को, ये रिन्यूएबल एनर्जी रिसर्च के लिए दिया गया है। वो कौन है? तो वो हैं प्रोफेसर सी एन राव। जी हाँ, प्रोफेसर सी एन राव जो कि भारत रत्न प्रोफेसर हैं, उनको दिया गया है एनी इंटरनेशनल अवार्ड, जिसको एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड भी कहा जाता है। ये अवार्ड दिया गया है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, यानी कि सनलाइट, विंड, इस तरह की एनर्जी के लिए। इसके अलावा दिया गया है बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन को ये अवार्ड बहुत मायने रखता है। ये है प्रिंसेस अस्ट्रिया अवार्ड। ये अवार्ड दिया गया है स्पेनिश प्राइस फाउंडेशन के द्वारा। तो ये अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सोशल साइंस के लिए दिया गया है अमर्त्य सेन को, जो कि बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट है इंडिया के। इस अवार्ड का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए प्रिंसेस अस्ट्रियस अवार्ड, याद रखिएगा प्रिंसेस अस्ट्रियस अवार्ड। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। Defence minister of India has launch a portal to provide telemedicine service to arm force. देखिए अभी हाल में डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया यानी राजनाथ सिंह ने एक पोर्टल लॉन्च किया है ताकि टेलीमेडिसिन यानी कि थ्रू मीडिया, सोशल मीडिया आप डॉक्टर से जुड़ सकते हो। आपके डॉक्टर के पास आपको जाने की आवश्यकता नहीं, आप घर बैठे ही डॉक्टर से ऑनलाइन कांटेक्ट में आ सकते हो। और ये स्टार्ट किया गया है डिफेंस सर्विस में, यानी आर्म फोर्स में जो प्रॉब्लम होती है, अगर कोई पेशेंट बीमार है तो वो डॉक्टर से टेली विजन के थ्रू या फिर और भी किसी मीडियम के थ्रू बात कर सकता है। तो ये स्टार्ट किया गया है। इस प्रोग्राम का क्या नाम है? सेहत स्कीम। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। सेहत ओपीडी पोर्टल स्टार्ट किया गया है। ये स्टार्ट किया गया है सी डैक, जो कि कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन है, और प्लस ये स्टार्ट किया गया है आर्म फोर्स ऑफ इंडिया के द्वारा।
तो याद रखिएगा। इसके साथ साथ ई संजीवनी ओपीडी भी स्टार्ट किया गया है, आपको याद होगा ये आम लोगों के लिए यानी हम जैसे आम लोगों के लिए स्टार्ट किया गया है ताकि घर बैठे ही डॉक्टर से कांटेक्ट किया जा सके। तो ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है ई संजीवनी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं, who is appointed as director general of US and foreign commerce services. तो कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो ये हैं अरुण वेंकटरमन। अरुण वेंकटरमन को head of department of commerce appoint किया गया है जो बिडेन की सरकार में, जो कि बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ये एक इंडियन है। देखिए और भी हैं जैसे नीरा टंडन जो कि डायरेक्टर है मैनेजमेंट एंड बजट की। अगर डॉक्टर विवेक मूर्ति की बात की जाए तो अभी हाल में उनकी अपॉइंटमेंट हुई थी यूएस सर्जन जनरल की। उज़रा ज़या का नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह ह्यूमन राइट्स से डील करती हैं और ये भी एक इंडियन है। ठीक है, तो ये हैं सारे जो बिडेन की गवर्नमेंट में, Indian American Joe Biden government person. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। अभी हाल में कौन से यूटी या किस स्टेट ने स्टार्ट किया एक प्रोग्राम? ये प्रोग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। इस प्रोग्राम का नाम है S A S C M scheme. इसके अंतर्गत क्या होगा कि जो भी इंसान अपने फैमिली मेम्बर जिनको कोविड हो गया है अगर उसको खोता है तो उसको क्या देगी सरकार? तो पूरी फैमिली को कुछ सपोर्ट दे रही है, हर सरकार दे रही है। तो जम्मू एंड कश्मीर की सरकार भी ये पहल लेके आई है। इस स्कीम के अंतर्गत एक हज़ार रुपया दिया जाएगा हर महीने रिलेटिव को जिसने अपने कोविड सफ़र करने वाले पर्सन को खोया है। साथ में बीस हज़ार रुपया दे रही है स्कूल गोइंग स्टूडेंट को एक साल के लिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट पहल है। इस स्कीम का क्या नाम है? S A S C M scheme. इसका फुल फॉर्म क्या है? Special system for covid mortalities scheme in Jammu and Kashmir. तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है S A S C M scheme, system for covid mortalities scheme. कोई भी वीडियो में डाउट है तो ज़रूर पूछें। मेरा कोशिश ही रहता है कि मैं ऐसा बताऊं कि आपको समझ में आए। अगर फिर भी प्रॉब्लम हो रही है तो ज़रूर पूछें। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट आर्ट म्यूजियम कहाँ है? तो ये है, गेस करें, पेरिस में। देखिए पेरिस में वर्ल्ड का सबसे बड़ा म्यूजियम है। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि पहली बार वहाँ की प्रेसिडेंट एक वीमेन सेलेक्ट हुई है जिनका नाम है लॉरेंस डेस्कार्स। याद रखिएगा नाम लॉरेंस डेस्कार्स, वर्ल्ड की लार्जेस्ट म्यूजियम जो है लॉवरे पेरिस में, उसकी प्रेसिडेंट बनी है। ये पेरिस में है तो याद रखिएगा इसका नाम है लॉवरे। हो सकता है फ्रेंच में प्रोनाउंसिएशन कुछ अलग हो। आज का सवाल है, T V Somanathan is appointed as secretary of. T V Somanathan के अभी हाल में अपॉइंटमेंट हुई है, कौन से सेक्रेटरी हैं वो? Defence, finance, commerce. जल्दी से इसका आंसर दे और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। Thanks for.